नमस्कार, स्वाधीनता दिवस आपको मुबारक हो। और ओला के तरफ से आई हुई कुछ समाचार आपको बताएंगे तो वो सुन के आपका दिन और बेहतर हो जाएगा। कई सारे नए लॉन्चेस के बारे में बात की है भावेश अग्रवाल जी ने। सबसे पहले चालू करेंगे बैटरी से, उसके बाद आपको बताएंगे नई स्कूटर के बारे में और फिर नई गाड़ी के बारे में बताएंगे जिसपे काम चालू है। तो देखिए, सबसे पहले बैटरीज के बारे में बताते हैं। EV की जो बैटरी है उसी के चलते कीमत इतनी ज्यादा रहती है। जहां बैटरी की कीमत घट जाएगी तो वहां व्हीकल की कीमत घट जाएगी। तो सबसे पहले भावेश अग्रवाल जी ने बताया कि आज से दस साल पहले एक किलोवाट आवर बैटरी पैक की कीमत एक हजार डॉलर हुआ करती थी इंटरनेशनल मार्केट में। आज वही सिर्फ दो सौ डॉलर हो चुकी है। आज से दस साल बाद पचास डॉलर में उतर आएगी एक किलोवाट आवर की कीमत। तो ये सब उन्होंने इसलिए बताया क्योंकि उन्होंने अपनी एक नई बैटरी इनोवेशन सेंटर खोली है जहां पे वो लिथियम आयन सेल्स की मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। और उन्होंने ये भी दिखाया कि पहली लिथियम सेल उन्होंने बना ली है और उससे एक बैटरी पैक भी बनाई है, ये उन्होंने देखा है। उस बैटरी इनोवेशन सेंटर में एक से एक मशीन्स है जो कि बैटरीज बना भी रही है और उनकी टेस्टिंग भी कर रही है। और इसको आगे चल के गीगा फैक्ट्री में मास प्रोड्यूस किया जाएगा। दो हज़ार तेईस से आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये मार्केट में आ जाएगी। सिर्फ लिथियम आयन ही नहीं, सॉलिड स्टेट बैटरीज पे भी काम चल रहा है और सोडियम, सल्फर, सिलिकॉन, ये सभी चीजों को लेके वो काम करेंगे। और कह रहे हैं कि भारत में तो सिलिकॉन हो गई, सोडियम हो गई, ये सब की भरमार लगी हुई है। तो इसका मतलब आगे चल के अगले साल से कम से कम कीमतें और घटने वाली है। अब ये बैटरीज जो बनेंगी ये जाएंगी कहाँ? अपने व्हीकल्स में तो डालेंगे ही, साथ में मैन्युफैक्चर करके वो एक्सपोर्ट भी करेंगे बाहर देशों में। तो आप सुनिए कहाँ कहाँ पे अपने डालने वाले इस बैटरीज को। सबसे पहले एक नई ओला एस वन स्कूटर के बारे में उन्होंने बताया। तो देखिए, वो तो पिछले साल उन्होंने लॉन्च करी दी थी, लेकिन उसके बाद इसकी प्रोडक्शन को उन्होंने बंद कर दिया था, लेकिन अभी चालू हो गई है। मूव ओएस के साथ आने वाली है, तीन किलोवाट आवर की बैटरी पैक रहेगी, थोड़ी सी अपग्रेड हुई है लेकिन रेंज में काफी बेहतर हो गई है। एक सौ इकतीस ए आर आई किलोमीटर्स चलने वाली है, लेकिन रियल लाइफ में भावेश जी का कहना है कि एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर्स इको मोड में मिलेगी, एक सौ एक किलोमीटर मिल जाएगी नॉर्मल मोड में और नब्बे किलोमीटर मिलेगी स्पोर्ट्स मोड में। टॉप स्पीड जो रहने वाला है वो है पचानवे किलोमीटर पर आवर। उसके अलावा फीचर सभी रहने वाली है, म्यूजिक, नेविगेशन, रिवर्स मोड इत्यादि जो भी है ये सब है। मूव ओएस 3.0 वो मिलने वाली है स्कूटर को, एस वन प्रो स्कूटर को नवंबर महीने से। और ध्यान रखिए कि जो हाइपर चार्ज नेटवर्क की वो बात कर रहे थे पिछले साल से, वो नेटवर्क भी नवंबर महीने से चालू हो जाएगी। तो अब ये ओला एस वन स्कूटर की जो कीमत है वो रखी गई है 99,999, लेकिन ध्यान रखिए सिर्फ इंट्रोडक्टरी प्राइस है। अगले 15 दिन तक आप इसको बुक कर सकते हैं, लिमिटेड अमाउंट में है तो जल्दी बुक करेंगे तो ये कीमत मिल जाएगी। सितंबर एक तारीख से आप इसकी फुल पेमेंट कर सकते हैं और डिलीवरी सितंबर की सात तारीख से चालू हो जाएगी। इसके अलावा लोन फैसिलिटी भी है, एक्सिस बैंक हो गई, एच डी एफ सी हो गई, कोटक, आई सी आई, सभी बैंकों से आपको लोन मिलने वाली है। और हाँ, आप अपनी व्हीकल की जो वारंटी है उसको पांच साल और एक्सटेंड कर सकते हैं एडिशनल कुछ रुपए देके। वो ये नई मॉडल के लिए तो है ही, एस वन के लिए है ही, और जो एग्जिस्टिंग एस वन प्रो के कस्टमर्स है वो भी अपनी वारंटी को इंक्रीज कर सकते हैं। और पांच साल तक कितनी कीमत देनी है किसी ने अगर ऑलरेडी कर लिया है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। कलर्स के बारे में आपको बता देते हैं, red, black, white, light blue और ग्रे, ये पांच कलर्स में एस वन मिलेगी। और एस वन प्रो जो है उसको एक और नए कलर में लॉन्च किया जा रहा है, वो है, इसको खाकी कह रहे हैं लेकिन दिखती है वो मिलिट्री ग्रीन की तरह दिखती है। सिर्फ 1947 यूनिट्स ही है, तो किसी को अगर ये रंग पसंद है तो जल्दी आपको बुक करना पड़ेगा। अब बात करते हैं गाड़ी के बारे में। भावेश जी का कहना है कि भारत को ईवी मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना है। स्कूटर बोलिए कि गाड़ी बोलिए, तो गाड़ी बोलेंगे तो ओला की इलेक्ट्रिक गाड़ी में काम चालू हो गई है। कह रहे हैं कि फास्टेस्ट कार रहने वाली है, जीरो से हंड्रेड किलोमीटर पर आवर की जो रफ्तार है उसको सिर्फ चार सेकंड में छू लेगी। 500 किलोमीटर की रेंज रहेगी। ऊपर में जो रूफ है, सनरूफ है, वो पूरे कांच की बन, बन के निकलेगी। और सेल्स भी भारत में बनेगी, गाड़ी भी भारत में बनेगी और उसके बाद वो भारत में भी बेचेंगे और ग्लोबली एक्सपोर्ट भी करेंगे। उम्मीद करते हैं कि कीमतें काफी घट जाएंगी। लेकिन ये गाड़ी 2024 को ही मार्केट में आने वाली है, तो इस बात का ध्यान रखिए। ऐसे और समाचार के लिए डेफिनेटली इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। संकल्प करें, विद्युत चुने।